अंधा सिपाही कानी घोड़ी, विधि ने खूब मिलाई जोड़ी। चीन के साथ रहते रहते पाकिस्तान भी बिल्कुल प्रोपेगेंडा मास्टर हो गया है। अब उसने भारत के बारे में ऐसी कौन सी बात फैला दी है? तो वहीं इजराइल और ईरान के बीच एक महायुद्ध की शुरुआत हो सकती है। क्या दुनिया फिर से लड़ने के लिए उतारू हो रही है? वहीं दूसरी तरफ क्या मिग 29 को निशाना बना लिया गया है? आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। दुनिया एक बार फिर ऐसी जगह पे पहुंच रही है जहां कहीं न कहीं हो सकता है लड़ाई की शुरुआत हो जाए, और इस बार अगर यह लड़ाई की शुरुआत होती है तो ये दुनिया को लेकर ही डूब जाएगी। ईरान के शीर्ष परमाणु वैज्ञानिक डॉक्टर मोहसिन फखरीजादेह के साथ जो घटना हुई है उसका सीधा-सीधा आरोप इजराइल पर लग रहा है और ऐसा कहा जा रहा है कि इस पूरे मामले में इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद शामिल थी। खुद ईरान के राष्ट्रपति हसन रूहानी और सर्वोच्च धर्मगुरु अयातुल्लाह अली खमनई इसे लेकर इजराइल को अंजाम भुगतने के बारे में धमका भी रहे हैं। अब ईरान के एक पत्रकार ने कथित तौर पर पूरी घटना का एक बड़ा विवरण सार्वजनिक कर दिया है और उसका दावा यह है कि उसे ये सारी जानकारियां ईरान के अधिकारियों से मिली है। ईरानी पत्रकार मोहम्मद अहवाज का दावा है कि परमाणु वैज्ञानिक मोहसिन की घटना में बासठ लोग शामिल थे। इन्होंने ही ईरानी सरकार के लाख छिपाने के बावजूद देश में महामारी के बढ़ते प्रभाव की जानकारी पूरी दुनिया को दे दी थी। ईरानी अधिकारियों ने इजराइल के मोसाद को सीधे-सीधे दोषी ठहराया है। एक अमेरिकी अधिकारी, दो अन्य खुफिया अधिकारियों ने भी कहा जा रहा है कि हमले के पीछे इजराइल के हाथ की गुंजाइश जाहिर करी है। अहवाज का कहना है कि इस टीम में बारह लोग ऐसे थे जिन्हें विदेशों में सुरक्षा और खुफिया सेवा के अधिकारियों के साथ किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए खास तौर पर ट्रेनिंग दी गई है। इन लोगों को ईरान की राजधानी तेहरान से 50 मील पूर्व में अबसार्ड शहर में तैनात किया गया था, जबकि 50 अन्य लोगों ने इन 12 लोगों को लॉजिस्टिक सपोर्ट उपलब्ध करवाए थे। हालांकि उन्होंने यह नहीं बताया कि 50 लोग घटना के समय ईरान में मौजूद थे या फिर बाहर से मदद दे रहे थे। यह टीम डॉक्टर मोहसिन की नज़दीकी से निगरानी कर रही थी। उन्हें पहले से ही पता था कि वह शुक्रवार को तेहरान से अबसार्ड शहर तक सड़क के रास्ते जाने वाले हैं। इस टीम ने शहर के प्रवेश द्वार के नज़दीक एक गोल चक्कर के पास इस सारी योजना को बनाई थी। इसको अंजाम देने के लिए एक कार में चार सवार हुए थे। उनके साथ चार मोटरसाइकिलों पर भी सवार थे।
ईरानी वैज्ञानिक के काफिले को रोकने के लिए इन्होंने सड़क पर कई तरह से पिकअप को फंसा दिया था और मौके का इंतजार करने लगे। जैसे ही घटनास्थल के पास पहुंचे, वहां पर दो स्नाइपर्स भी पहले से तैनात थे, जो कि दूरी से सटीक निशानेबाज में निशानेबाजी में माहिर थे। ईरानी पत्रकार अहवाज का कहना है कि फखरीजादेह के तीन बुलेट प्रूफ कारों के काफिले के पहुंचने से आधे घंटे पहले ही इलाके में बिजली काट दी गई थी। जिस जगह पे यह घटना हुई, वैसे पहली कार गोल चक्कर से निकली, वैसे ही जितने हमलावर थे वो अलर्ट मोड में आ गए। और ईरानी स्टेट टीवी की रिपोर्ट के अनुसार तीसरी कार के गोल चक्कर के पास पहुंचते ही फंसे हुए पिकअप में बड़ा धमाका हो गया और जिससे बिजली के खंभे और ट्रांसमीटरों को नुकसान पहुंचा। यह इतना बड़ा था कि कार का मलबा उस जगह से 300 मीटर की दूरी पर जाकर गिरा है, जिसके बाद कई तरह से गोलियां दागी गई, जिससे सारे लोग वहीं पर चल बसे। कहा तो जा रहा है कि डॉक्टर फखरीजादेह के अंगरक्षकों ने मुकाबला किया, लेकिन रोक नहीं पाया। वैसे उनका कहना है कि उन्हें पता था कि वो मोसाद के नंबर वन लिस्ट पर शामिल हैं, ये चीज आज नहीं तो कल होनी थी। वैसे इन सब ने इजराइल और ईरान के बीच तनाव को और ज़्यादा बढ़ा दिया है और अब एक बड़ी लड़ाई की आशंका जाहिर की जा रही है और अगर यह लड़ाई होती है तो यह लड़ाई एक विश्व युद्ध का रूप भी ले सकती है। वहीं दूसरी तरफ ऐसा लगता है जैसे पाकिस्तान अब बातों से लड़ाई को जीतना चाहता है। पाकिस्तान नए नए प्रोपेगेंडा को ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर जोर शोर से चला रहा है। उसमें से एक क्या ये सच्चाई है कि मिग 29 भारत के भारत के मिग 29 को चीन ने ईएमपी के जरिए गिरा दिया है? क्या सचमुच भारत के पायलट इसलिए नहीं मिल पा रहे हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम का इस्तेमाल किया है चीन ने और उसकी वजह से भारत के मिग 29 को आसानी से जमींदोज कर दिया है चीन ने? वैसे आपको बता दें, इस तरह की जो भी अफवाहें फैलाई जा रही है वो बिल्कुल गलत है। यह सिर्फ एक प्रोपेगेंडा युद्ध, प्रोपेगेंडा वार का हिस्सा है। अगर भारत का मिग 29 चीन के किसी इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम का निशाना बनता तो जाहिर सी बात है सिर्फ एक पायलट के नहीं बल्कि दोनों पायलट नहीं मिलने चाहिए थे, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम के, के बारे में जो लॉजिक दे रहे हैं ये प्रोपेगेंडा मास्टर, उनका कहना है कि इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम इस्तेमाल करने की वजह से सारे इलेक्ट्रॉनिक्स कलपुर्जे जाम हो गए, जिसकी वजह से न तो पायलट का पता चल रहा है क्योंकि उनकी वर्दी में कुछ ऐसे यंत्र और उपकरण लगे होते हैं जो उन्हें ट्रैक करने में मदद कर रहे हैं, और न ही इस बात का कि जेट कैसे क्रैश हुआ है।
लेकिन इस बात में कहीं भी सच्चाई नहीं है, क्योंकि ऐसा होने से उसका दूसरा पायलट जो है उसके साथ भी यही चीज़ होनी चाहिए थी। मिग 29 वैसे तो भारतीय वायुसेना का मुख्य पार्ट नहीं है, लेकिन इसके इंजन को लेकर कई बार सवाल उठते रहे हैं। वैसे जहां मिग 29 को लेकर सवाल उठते हैं तो उसकी तुलना में जे एफ सेवेंटीन का तो और भी बुरा हाल है। पाकिस्तान के जे एफ सेवेंटीन रूस से होते हुए चीन के रास्ते पाकिस्तान पहुंचता है, क्योंकि इस जे एफ सेवेंटीन में इंजन रूस का ही लगा हुआ है और रूस का यह इंजन जब चीन पहुंचता है तो चीन उसमें प्रॉफिट कमाने के चक्कर में और भी झोल कर देता है। और इस तरह के झोल होते हुए जब इंजन जे एफ सेवेंटीन में लगते हैं तो वो कितने काम के होंगे वह सोचकर ही पता चल जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें, चीन ने अब अपने सैनिकों को कहा है डरिए मत और जंग के लिए तैयार रहिए, मरने से मत डरिए। जिस तरह से चीन चारों तरफ से पंगे ले रहा है उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि चीन के साथ कभी भी किसी भी देश की लड़ाई शुरू हो सकती है। इसी वजह से चीन अपने सैनिकों का मनोबल बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, जिसमें जिनपिंग ने साफ-साफ अपने सैनिकों को यह कहा कि मरने से न डरे, जंग जीतने के लिए हमेशा तैयार रहें। यानी कि एक तरह से चीनी सैनिकों को जिनपिंग की यह बात मनोबल बढ़ाने की नहीं बल्कि मनोबल को गिराने में ही मदद कर रहा है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या जिनपिंग की इन बातों से चीन के सैनिक डरे नहीं होंगे? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।